हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो एक बड़ी BREAKING NEWS जो है वो निकल कर आ चुकी है, एक बड़ी भर्ती जो कि आपकी है इंडियन पोस्ट में, यानी डाक खाने में एक बड़ी भर्ती आई है, सरकारी नौकरी है, जबरदस्त वैकेंसी होती है ये। इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। आवेदन भी आज से शुरू हो चुका है। हर एक चीज के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, क्या क्या चीजें हैं, योग्यता क्या है, कैसी कैसी चीजें, हर एक चीज के बारे में बात करेंगे। जो भी साथी चैनल पर नए हैं, पहले तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस भर्ती से रिलेटेड जो भी अपडेट मुझे मिले वो सारी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल सही तरीके से और सटीक तरीके से आप सभी लोगों को जानकारी इसमें मिल सके, क्योंकि ये जो भर्ती है पूरी तरीके से मेरिट बेस होती है। हर एक चीज पर बात करेंगे। तो चलिए देर बिल्कुल नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो चलिए हम आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन की तरफ ले चलते हैं, जो इसका नोटिफिकेशन जो आज इसको जारी किया गया है। चलिए तो आप यहां पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन आपके सामने है, notification for engagement of ग्रामीण डाक सेवक। यहां पर इनकी साइट भी दे दी गई है और जो वैकेंसी है वो अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस वैकेंसी है, यानी तकरीबन जो है उनतालीस हजार पदों पर यहां पर भर्ती निकल कर आई है। और यहां पर शेड्यूल बता दिया गया कि आपका एप्लीकेशन जो है वो दो मई यानी आज से शुरू हो चुका है और पांच जून तक जो है आपका ये फॉर्म भरा जाएगा। साथ ही साथ इसमें पेमेंट के बारे में भी बताया गया है और minimum TRCA for four hours level one in TRCA, तो बारह हजार बीपीएम के लिए, एबीपीएम के लिए दस हजार रुपए यहां पर सैलरी है, ठीक है। और यहां पर और भी चीजें दी गई हैं और यहां पर जो मेन मेन चीजें हम लोग उसकी तरफ जो बढ़ जाते हैं। एज की बात करते हैं तो अट्ठारह साल से चालीस साल आपके पास एज होनी चाहिए। और यहां पर एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, शेड्यूल कास्ट और एसटी यानी शेड्यूल ट्राइब के लिए पांच साल, अदर बैकवर्ड क्लास यानी ओबीसी के लिए तीन साल, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, वहीं पर पीडब्ल्यूडी के लिए दस साल। यहां पर आप सारी चीजें देख सकते हैं। अगर आपको ये पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना है तो आपको ये नोटिफिकेशन हमारे telegram group पर मिल जाएगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। और यहां पर हम बात कर लेते हैं पोस्ट के लिए कैटेगरी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कहा गया है secondary school examination pass certificate आप tenth standard having pass in mathematics and English conducted by any recognised board, यानी आपके पास हाई स्कूल की जो डिग्री जो है आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो कि मैथ और इंग्लिश से होना चाहिए। और इसके अलावा इन्होंने कुछ भी नहीं मांगा है। और कंपलसरी नॉलेज में इन्होंने कहा कि the candidate should have studied the local language, name of local language at least up to tenth standard, यानी लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। और नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, साइकिल चलाने की आपको जो है नॉलेज होनी चाहिए, जो कि ऑब्वियस सी बात है सभी को होगी। और यहाँ पर चीजें और भी देख लेते हैं। ये जो भर्ती होती है टोटल जो है आपकी मेरिट बेस्ड जो भर्ती होती है, यानी कि आपके हाई स्कूल के मेरिट के आधार पर ये भर्ती होगी। आप लोग इसका आवेदन कर सकते हैं। और अप्लाई कैसे करना सब कुछ यहाँ बता दिया गया है, तो ये चीज़ें तो आपको पता होंगी, आप अप्लाई कर सकते हो क्योंकि सारे फॉर्म तो आप भरते ही होंगे। बिल्कुल वैसे ही है, कोई इसमें नई चीज़ नहीं है। डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना होगा। और भी job profile branch post master यानी बीपीएम का यहाँ पर जो है आपको बताया गया है, बीपीएम यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर है, जिसकी अभी हमने सैलरी बात किया बारह हजार रुपए है। तो बात यहाँ सैलरी की नहीं है, यहाँ पर बहुत अच्छी ये जॉब है। अगर मैं आपसे कहूँ इस जॉब को करते करते आप अदर जो है नौकरी की भी आप तैयारी कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा कोई मेहनत नहीं होता है, बहुत ही बेहतरीन जो है ये जॉब होती है, ठीक है।
बिल्कुल आपको अगर इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए, क्योंकि अब जाहिर सी बात है अभी आज फॉर्म भरा गया तो अभी इसमें और भी चीजें आएंगी और भी सारी अपडेट आएगी, हर एक चीज के बारे में मेरिट कैसे छटेगी, सब कुछ आपको इस चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। तो आप लोग जो है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप सभी लोगों को सारी यहाँ पर चीजें मिल जाएं। कितनी कटाप जाएगी इन सब पर तो वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा ही, बट अभी जो है आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और फॉर्म अगर आपको भरना है, अगर आपके हाई स्कूल है तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। मेरिट बेस ये होती है, इसका कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होता है, ठीक है। तो ये रही आज की अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। और हाँ, कल इसके लिए मैं पूरा फुल वीडियो लेकर आऊंगा, कल आपको इंतजार करना होगा, क्या चीजें हैं, कैसे मेरिट छटती है, उन सभी पर कल वीडियो में लेकर आऊंगा। तो सभी लोग चैनल सब्सक्राइब करें ताकि वो वीडियो आप मिस बिल्कुल भी ना करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।